जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर हिंदी साहित्य के बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक पहुँचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना ये वीडियो। यहाँ से फर्स्ट क्वेश्चन है, ये आदिकाल के लिए बीज वपन काल नामकरण किसने किया है, ये आपके लिए बताना महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। ये जी आपकी क्वेश्चन है, किसी न किसी एग्जाम में पूछेगा क्वेश्चन है। जिस प्रकार ये आपका दो हज़ार पाँच में एक क्वेश्चन पीजीटी में पूछा गया था। तो आदिकाल के लिए बीज वपन काल नामकरण किसने किया है, तो आपका सही आंसर है महावीर प्रसाद द्विवेदी, यानी कि विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर बारह आपसे पूछा है, आदिकाल को बीज वपन काल कहा है, तो वही क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया है, तो महावीर प्रसाद द्विवेदी आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर तेरह क्या पूछा है कि आदिकाल को वीर काल नामकरण जो है किसने किया है, वीर काल पूछा है अब आपसे यहाँ पर वीर काल का जो नामकरण किया, आदिकाल को वीर काल, ये नामकरण किसने किया है। तो क्वेश्चन नंबर तेरह का राइट आंसर बताइए, मिश्र बंधु या विश्वनाथ प्रसाद मिश्र, रामचंद्र शुक्ल या रामकुमार वर्मा। तो क्वेश्चन नंबर तेरह का राइट आंसर है विश्वनाथ प्रसाद मिश्र आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही, विकल्प नंबर सी जिन्होंने यहाँ पर बताया है उनका यहाँ पर राइट आंसर है। क्या है राइट आंसर? विकल्प number C Vishwanath Prasad Mishra. Question number चौदह क्या पूछा है, हिंदी साहित्य के प्रथम काल को आदिकाल जो है किसने नाम दिया है, ये आपके लिए बताना है। रामचंद्र शुक्ल ने, राहुल सांकृत्यायन ने, हजारी प्रसाद द्विवेदी ने या वासुदेव शरण अग्रवाल ने। हिंदी साहित्य के प्रथम काल को आदिकाल नाम किसने दिया है, तो चौदह का सही आंसर आपके यहाँ पर जो होगा भाई क्या होगा, तो आपका यहाँ पर चौदह का सही आंसर है विकल्प नंबर बी, यानी कि महावीर सॉरी हजारी प्रसाद द्विवेदी आपके यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह क्या पूछा गया है आपसे यहाँ पर, निम्नलिखित में से कौन सा नाम आदिकाल का नहीं है। देखिए नहीं पूछा है आपसे यहाँ पर कौन सा वह नाम है जो आदिकाल का नहीं है, तो वीरगाथा काल, चारण काल, गद्य काल या सिद्ध सामंत काल। पंद्रह का सही आंसर बताना है, तो पंद्रह का राइट आंसर है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर आपका जो बी दिया है वह आपका राइट आंसर है, यानी कि गद्यकाल। गद्यकाल आपका यहाँ पर विकल्प नंबर बी राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सोलह यहाँ पर देख लेते हैं क्या पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर सोलह तो देख लेते हैं, ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर सोलह, आदिकाल को प्रारंभिक काल नाम किसने दिया है। इस प्रकार जो है अनेक नाम, अनेक जो है अनेक लोगों ने अनेक नाम दिए गए हैं, तो यहाँ पर आपके लिए बताना है कि आदिकाल को आरंभिक काल जो नाम दिया है वह किसने दिया है। गिरेशन, महावीर प्रसाद द्विवेदी, मिश्र बंधु, हजारी प्रसाद द्विवेदी। क्वेश्चन नंबर सोलह है, महत्वपूर्ण है।
और आपका सही आंसर यहाँ पर होगा मिश्र बंधु। मिश्र बंधु यानी कि विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर है। तो मिश्र बंधु आपके यहाँ पर राइट आंसर। यहाँ पर थोड़ी सा पढ़ लेते हैं क्या है। उपरोक्त प्रश्न की व्याख्या देखें। उत्तर प्रदेश से माध्यमिक शिक्षा से, सेवा चयन बोर्ड ने अपनी प्रारंभिक जो उत्तर कुंजी में इस प्रश्न का उत्तर विकल्प नंबर बी जो है दिया था, किंतु संशोधित उत्तर कुंजी में इस प्रश्न को मूल्यांकन से बाहर कर दिया था। चूंकि मिश्रबंधु तथा गणपति चंद्रगुप्त दोनों ने आदिकाल को प्रारंभिक काल माना है, विकल्प में केवल मिश्रबंधु हैं, अतः प्रश्न का उत्तर सही है। तो बी आपका राइट आंसर यहाँ पर होगा। यहाँ पर आपसे पूछा है कि सुमेलित कीजिए, तो कूट एक को जो है कूट दो, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है आपको कूट की सहायता से। यहाँ पर आप मन जो है डायरेक्ट जो सुमेलित हैं वही देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये आपकी सुमेलित है। यहाँ पर किस प्रकार आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने जो है वीरगाथा काल और डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी ने आदिकाल, राहुल सांकृत्यायन ने सिद्ध सामंत काल, मिश्र बंधु ने प्रारंभिक काल, ये जो है नाम दिए गए हैं। इस प्रकार सबने जो है अलग अलग इतिहासकार ने नामकरण दिए हैं। तो क्वेश्चन नंबर यहाँ पर अठारह देख लेते हैं क्या पूछा गया है। दो हज़ार सत्रह में क्वेश्चन पूछा गया है कि इनमें से किस साहित्य इतिहासकार ने अपने इतिहास ग्रंथ में हिंदी के गद्य साहित्य को गद्य का आविर्भाव, गद्य का प्रवर्तन और गद्य का प्रसार, गद्य की वर्तमान गति नामक खंडों में व्यक्त करके विवेचित किया है। तो किस साहित्य इतिहासकार ने यह विवेचित किया है ये आपके लिए बताना है। तो क्वेश्चन नंबर आपका अठारह है, अठारह का सही आंसर होगा आपका यहाँ पर क्या होगा सही आंसर, तो आपका यहाँ पर विकल्प नंबर जो राइट आंसर है सी राइट आंसर है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल। विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर सही आंसर है। बहुत बढ़िया, विकल्प नंबर सी जिन्होंने बताया है उनका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका उन्नीस क्या पूछा गया है यहाँ पर देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, उन्नीसवां क्वेश्चन आपका यहाँ पर दिया गया है, बौद्ध धर्म से जुड़े हुए साहित्य की भाषा क्या है? लौकिक संस्कृत है या प्राकृत है, वैदिक संस्कृत या पाली। क्वेश्चन नंबर उन्नीस। सभी लोग वीडियो को एक बार लाइक अवश्य कर लें जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है। और उन्नीस का आपका जो सही आंसर है, बौद्ध धर्म से जुड़े हुए साहित्य की भाषा पूछा है तो इसकी जो भाषा है वह पाली है। क्या है? पाली आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही, पाली राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर बीस आपसे यहाँ पर पूछा गया है कि निम्नांकित में से अपभ्रंश प्रभावित हिंदी रचना कौन सी? तो अपभ्रंश प्रभावित हिंदी रचना कौन सी है? कुमार रासो है या भरतेश्वर बाहुबली रास है, डोला मारू दूहा, जयमंक जसचंद्रिका। क्वेश्चन नंबर बीस का राइट आंसर बताना है, चार विकल्प दिए गए हैं। तो बीस का आपका जो सही आंसर है वह है आपका विकल्प नंबर सी भरतेश्वर बाहुबली रास आपका सही आंसर है। भरतेश्वर बाहुबली रास आपका सही आंसर है। अपभ्रंश में रास नामक पहली जो सरस कृति भरतेश्वर बाहुबली रास ग्यारह सौ चौरासी ईस्वी की है, जिसे क्या है विद्वानों ने रास परंपरा का प्रथम ग्रंथ घोषित किया है भरतेश्वर बाहुबली रास को। तो यहाँ पर ये आपके लिए याद रखना है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस देख लेते हैं। अपभ्रंश प्रभाव हिंदी की हिंदी रचना कौन सी है? तो हिंदी रचना पूछा है तो वही क्वेश्चन आपका डबल हो गया, भरतेश्वर बाहुबली रास आपका यहाँ पर सही आंसर है। अपभ्रंश प्रभावित हिंदी रचना है भरतेश्वर बाहुबली रास। तो क्वेश्चन नंबर बाईस क्या पूछा गया है? तो बाईसवां आपका क्वेश्चन यहाँ पर ये रहा कि ग्यारहवीं शताब्दी में रचित लोक भाषा काव्य है। तो बताना है ग्यारहवीं शताब्दी में रचित लोक भाषा काव्य कौन सा? जयमंक चंद्रिका, राहुलवेल, उक्ति व्यक्ति प्रकरण, डोला मारूरा दूहा। तो क्वेश्चन नंबर बाईस का आंसर यहाँ पर बताइए, महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है और इसका जो सही आंसर है आपको बताना है इसका सही आंसर क्या है। तो बिल्कुल सही बाईस का आपका डी राइट आंसर है, डोला मारूरा दूहा आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर डी सही आंसर। क्वेश्चन नंबर तेईस क्या पूछा है? शालिभद्र सूरी की रचना का नाम बताना है। नेमिनाथ रास है, सुमति सुमिति गड़ी रास, भरतेश्वर बाहुबली रास या जयमंक जसचंद्रिका। ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका क्वेश्चन है कि शालिभद्र सूरी की रचना का नाम बताइए। देखिए ये आपका TGT में भी पूछा गया दो हज़ार तेरह में और आपका सही आंसर है भरतेश्वर बाहुबली रास, यानी कि विकल्प नंबर आपका बी राइट आंसर है। भरतेश्वर बाहुबली रास किसकी रचना है? तो शालिभद्र सूरी। क्वेश्चन नंबर आपके यहाँ पर चौबीस क्या पूछा गया है? पंच पांडव चरित रास के रचयिता कौन है? तो ये आपके लिए बताना है चौबीस में। चौबीस का सही आंसर आपका यहाँ पर क्या होगा? तो चौबीसवां क्वेश्चन है शालिभद्र सूरी, नरपति नाल्य, आसगु या दलपति विजय। तो चौबीस का आपका जो सही आंसर होगा यहाँ पर कि पंच पांडव चरित्र रास के रचयिता कौन है? तो शालिभद्र सूरी है। कौन है? शालिभद्र सूरी, विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस क्या पूछा गया है? ये आपका दो हज़ार पंद्रह में पीजीटी में पूछा गया, अपभ्रंश शब्द का सबसे पहले उल्लेख किसने किया है? तो जो आपका अपभ्रंश शब्द दिया है, ये अपभ्रंश शब्द इसका सर्वप्रथम सबसे पहले उल्लेख जो है किसने किया है? पाणिनि ने, पतंजलि ने, नागार्जुन ने, सरहपा ने। तो पच्चीस का आपका जो सही आंसर है वह आपका सी राइट आंसर है, पतंजलि। बिल्कुल सही, विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, पतंजलि राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका छब्बीस क्या पूछा गया है यहाँ पर कि अवहट्ट भाषा से तात्पर्य है। अवहट्ट भाषा से क्या तात्पर्य है ये आपके लिए बताना है। तो ग्रामीण अपभ्रंश, ग्रामीण प्राकृत, परिनिष्ठित अपभ्रंश, परिनिष्ठित प्राकृत। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है और इसका जो सही आंसर है वह आपके लिए बताना है। तो बिल्कुल सही आंसर है छब्बीस का ग्रामीण अपभ्रंश, विकल्प नंबर एक आपका जो है यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस क्या पूछा गया है? तो सत्ताईसवां क्वेश्चन आपका ये रहा, क्या है कि अवहट्ट में शिक्षा शब्द के लिए कौन सा रूप मिलता है? अवहट्ट में बताना है।
तो अवहट्ट में ये आपका शिक्षा शब्द है, इसको अवहट्ट में कौन सा रूप मिलता है शिक्षा का? तो आपके यहाँ पर सही आंसर यहाँ पर जो है वह शिक्षा हो जाएगा, यानी कि ये रूप मिलता है शिक्षा का अवहट्ट में शिक्षा। विकल्प नंबर आपका सी राइट आंसर है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस क्या पूछा गया है, अधिकांश साहित्य इतिहासकारों के अनुसार हिंदी के प्रथम कवि कौन है? तो हिंदी के प्रथम कवि अधिकांश साहित्य इतिहासकारों के अनुसार बताना है, कबीर, सरहपाद, सूरदास या विद्यापति। तो आपका सही आंसर होगा यहाँ पर अट्ठाईस का आ, क्या है राइट आंसर? तो अट्ठाईस का आपका विकल्प नंबर सी सरहपाद आपका यहाँ पर सही आंसर है। विकल्प नंबर सी आपका राइट आंसर यहाँ पर है, बिल्कुल सही राइट आंसर बताया है। अगले क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर आपका उनतीस क्या दिया गया है? तो उनतीसवां क्वेश्चन आपका ये रहा आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर उनतीस देखिए क्या है, हिंदी के किस इतिहासकार के मतानुसार शालिभद्र सूरी हिंदी के प्रथम कवि हैं? तो इस प्रकार जो है अलग अलग इतिहासकारों ने अलग अलग कवियों को, लेखकों को माना है हिंदी के प्रथम कवि। तो यहाँ पर आपके लिए बताना है किसके मतानुसार शालिभद्र सूरी हिंदी के प्रथम कवि हैं। तो गणपति चंद्रगुप्त, रामकुमार वर्मा या डॉक्टर नगेंद्र या धीरेन्द्र वर्मा। दो हज़ार अठारह में U K L T L T grade में एल टी ग्रेड में पूछा गया एक क्वेश्चन है और आपका विकल्प नंबर एक राइट आंसर है। गणपति चंद्र आपका यहाँ पर सही आंसर है। इनके अनुसार शालिभद्र सूरी हिंदी के प्रथम कवि हैं गणपति चंद्र गुप्त। क्वेश्चन नंबर आपका तीस पूछा है, सिद्धों का सिद्धों में सबसे जो प्रथम कवि हैं सरहपा हैं, गुंडरिपा हैं, कंडपा हैं, शेरपा हैं। तो तीस का आंसर बताना है। तो तीस का आपका सही आंसर है सिद्धों का प्रथम कवि है कौन? सरहपा। विकल्प नंबर आपका यहाँ पर एक राइट आंसर है। सरहपा जिन्होंने बताया है उनका सही आंसर है। सरहपात को हिंदी का प्रथम कवि माना है, किसने माना है ये आपके लिए बताना है। क्वेश्चन नंबर तेरह का राइट सॉरी इकतीस का सही आंसर क्या होगा? इकतीस का राइट आंसर बताना है यहाँ पर क्या है इसका सही आंसर। सरहपात को हिंदी का जो प्रथम कवि माना है वह किसने माना है? तो आपका यहाँ पर सही आंसर है तीस का विकल्प नंबर डी पंडित राहुल सांकृत्यायन ने। तो आपका यहाँ पर डी सही आंसर है, बिल्कुल सही विकल्प नंबर डी राइट आंसर है। राहुल जी ने हिंदी भाषा का प्रथम कवि किसे स्वीकार किया है? तो ये क्वेश्चन वही आपसे यहाँ पर क्या है घुमाकर पूछ लिया गया है। तो बताइए क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, राहुल जी ने हिंदी भाषा का प्रथम कवि किसे स्वीकार किया है? तो आपका सही आंसर है क्वेश्चन नंबर बत्तीस का सी सरहपा आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर तैंतीस पूछा है, क्या पूछा है कि हिंदी का प्रथम कवि कौन है? सरहपा है, देवसेन है, सबरपा है, कबीर हैं। तो क्वेश्चन नंबर तैंतीस है और चार विकल्प भी आपके यहाँ पर दिए गए हैं। महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है और इसका जो सही आंसर है कि हिंदी का प्रथम कवि कौन है, तो वह है सरहपा। कौन है? सरहपा, यानी कि विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर है।
बिल्कुल सही, विकल्प नंबर एक राइट आंसर। स्वयंभू को हिंदी का प्रथम कवि माना है। तो स्वयंभू को प्रथम कवि माना है हिंदी का, किसने माना है? रामकुमार वर्मा ने, हजारी प्रसाद द्विवेदी ने, रामचंद्र शुक्ल ने, राहुल सांकृत्यायन ने। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, चार विकल्प भी आपके यहाँ पर दिए गए हैं, क्या होगा इसका सही आंसर ये आपके लिए बताना है। स्वयंभू को हिंदी का प्रथम कवि किसने माना है? तो आपके यहाँ पर सही आंसर है चौंतीस का विकल्प नंबर एक रामकुमार वर्मा ने। रामकुमार वर्मा यानी कि विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर राइट आंसर है, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पर जो पूछा गया है तो देखिए यहाँ पर पूछा है कि सहजयान के प्रवर्तक कौन है? सजह सहजयान सहजयान जो है इसके प्रवर्तक आपसे यहाँ पर पूछा है, इसके प्रवर्तक कौन है तो बताइए। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है। सरपा है, लुईपा है, सबरपा, कंडपा। तो आपका यहाँ पर पैंतीस का जो सही आंसर है वह आपका यहाँ पर राइट आंसर विकल्प नंबर एक यानी कि सरहपा। सरहपा आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर एक जिन्होंने बताया उनका सही आंसर। क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर छत्तीस, क्या पूछा है? आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने अपभ्रंश को क्या कहा है? पुरानी हिंदी कहा है, साहित्यिक अपभ्रंश या प्राकृताभास अपभ्रंश या परिनिष्ठित अपभ्रंश। तो किसने कहा है? आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने अपभ्रंश को क्या कहा है? दो हज़ार चौदह में एक क्वेश्चन पूछा गया था प्रवक्ता परीक्षा में, राइट आंसर है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर एक पुरानी हिंदी। पुरानी हिंदी कहा है किसने? आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने अपभ्रंश को। क्वेश्चन आपका यहाँ पर जो पूछा गया है सैंतीसवां क्या पूछा गया है? देखिए दसवीं से चौदहवीं शताब्दी के साहित्य को किस विद्वान ने आदिकाल के अंतर्गत रखा है? तो दसवीं से जो चौदहवीं शताब्दी है आपकी इस को साहित्य के किस विद्वान ने इसको आदिकाल के अंतर्गत रखा है? तो आपका राइट आंसर है आचार्य रामचंद्र शुक्ल, मिश्र बंधु, हजारी प्रसाद द्विवेदी, राहुल सांकृत्यायन। तो सैंतीस का आपका जो सही आंसर है वह है आपका यहाँ पर सैंतीस का यहाँ पर राइट आंसर होगा विकल्प नंबर डी हजारी प्रसाद द्विवेदी। हजारी प्रसाद द्विवेदी आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर डी राइट आंसर होगा। पुरानी हिंदी नामकरण किसने किया है ये आपके लिए बताना है। क्वेश्चन नंबर अड़तीस का राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर? अड़तीस का राइट आंसर बताइए। पुरानी हिंदी नामकरण किसने किया है? चतुरसेन शास्त्री, विश्वनाथ प्रसाद मिश्र, चंद्रधर शर्मा गुलेरी, रामकुमार वर्मा। अड़तीसवां क्वेश्चन है, चार विकल्प हैं और दो हज़ार बारह में एक क्वेश्चन पूछा गया, राइट आंसर आपका चंद्रधर शर्मा गुलेरी राइट आंसर है। पुरानी हिंदी नामकरण किसने किया? चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने। क्वेश्चन नंबर उनतालीस क्या पूछा गया है? तो उनतालीसवां क्वेश्चन आपका यहाँ पर दिया गया है, क्या दिया गया है तो वह देख लेते हैं कि पंडित चंद पंडित चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने किसको पुरानी हिंदी का प्रथम कवि स्वीकार किया है? तो पुरानी हिंदी का प्रथम कवि पूछा है आपसे यहाँ पर, पुरानी हिंदी का प्रथम कवि किसको स्वीकार किया है, किसने? गुलेरी जी ने। बताइए क्या होगा आपका सही आंसर। महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है। सरहपात को राजा मुंज या स्वयंभू या पुष्पदंत? तो आपका राजा मुंज यहाँ पर राइट आंसर है, विकल्प नंबर सी। राजा मुंज को जो है गुलेरी जी ने हिंदी पुरानी हिंदी का प्रथम कवि स्वीकार किया है, तो विकल्प नंबर सी आपका राइट आंसर यहाँ पर है। क्वेश्चन नंबर चालीस क्या पूछा गया है? तो क्वेश्चन नंबर चालीस आपसे यहाँ पर पूछा गया है, अपभ्रंश का वाल्मीकि किसे कहा जाता है? पुष्पदंत को, शालिभद्र सूरी को, धनपाल को, स्वयंभू को। क्वेश्चन नंबर चालीस है और ये आपका महत्वपूर्ण क्वेश्चन भी पूछा गया है। अपभ्रंश को जो है अपभ्रंश का वाल्मीकि किसे कहा जाता है? तो आपका बिल्कुल सही राइट आंसर है, ये कहा जाता है किसको? स्वयंभू को। विकल्प नंबर आपका यहाँ पर डी राइट आंसर है, जिन्होंने भी डी बताया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। अपभ्रंश का वाल्मीकि स्वयंभू को कहा जाता है, विकल्प नंबर डी राइट आंसर। तो इस प्रकार अपनी यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन कंप्लीट हुए। कैसा लगा ये वीडियो आप कमेंट में जरूर बताएं। अगर आप चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक पहुँचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है और वीडियो को लाइक करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और सभी के लिए जय हिंद।